आज मैं आपकी साथ श्यायर करने वाली हुं यम्मी डिलिश्यस ब्रैसिटीचिफ चीजी वाइट पास्ता जो की बहुत ही टेस्टी बनता है और बच्चों का ने रहें पहुत हुदी रिये झाले दो Фbourप और जाकी consent को बता है जीच ईए50 बस्ष प्रेस्ट है से बटन को जरूर दबा दीजे ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन होता है उसको बिल्कुल दबाया कर वीडियो आपको कैसी लेगी जरूर बताया करें तक कमेंट बॉक्स में तक हमें पता चले कि आपको वीडियो पसंद आ बारी है या नहीं तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूले वाइट सॉस पास्ता बनाने के लिए मैंने यह लिया है पैने पास्ता आप कोई सबी ले सकते हैं अगर यह वाला मिल जाए तो बहुत अच्छा है यहां पर मैंने टू स्पून लिया है इससे मेदा दिया है यह और चिली फैक जितना आपको जरूरत हो उतना डालना है और यहां मैंने लिया है एक कडाई में पानी उसमें मैंने डालना है और उसके बाद इसके अंदर साल्टेट किया है और जब पानी बॉयल आने लगे तब हमको यह पास्ता इसके अंदर डालना है और इसको उबालने में हमको लगभग 15 मिनट्स लगते हैं और हमको इसको 80% तक कुक करना है पूरा कुक नहीं करना है तो कि हमें इसे सौंस की अंदर डालना है तो आप देख सकते हैं अगर इस तरह से आपका कट जाता है मतला अभी नहीं हुआ है थोड़ा हमें और लगेगा एक दो मिनट्स तो इस मिल्क यहां पर मैंने वेजिटेबल लिया है कैपसी कम और इसको हमने चॉप करके लेना है कार्लिक चॉप करके लेना है ओनियन चॉप करके लेना है यह कैरेट लिया है और यह मैंने पीस लिया है तो इतना सारा हमें वेजिटेबल चाहिए अगर यहां पर फिर जो हमारा प पाउल मैं बचा लिया हैं अब हमने ओयAR कर दिया है और यहां पर गारणी और मैंने उन्यान एह escol गया है तो और यहां पर मैंने यह carrot याट कर दिया क्योंकि carrot बहुत देर से गलता है, तो पहले मैंने उसे डाला है, तो यहां पर celery थोड़ा सा हो जाएगा, फिर बाकी की सबजी में add करेंगे, यहां पर सबजियों में आपको और कोई चोईस हो, तो वह दे सकते हैं, यहां पर और कश प्रशिकम के दो-थीन कलर आते हैं वो भी आप डाल सकते हैं मेरे पास जो अब लेवल था वो मैंने डाला है इसमें तो इसको हमें बहुत अधिक नहीं पकाना है बस हमें थोड़ा सा सौटे कर लेना है अब यह हो चुका है अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे तो एक आद कर दिया है अब उब हम अ जो हमने यहां पर मैदा लिया हुआ है था वो मैदा हम यहां पर एट करेंगे तो 2010 क्यम है और ईसको सब्सक्राइब तो कर देख सकते हैं कि अच्छे से भूँढ श्तों है और 192 यहां पर एक लिए तो हम यहां पर तरह से हो चुका है इस तरह का होना चाहिए थोड़ थोड़े बबल सा रहे हैं अब हम इसे हैं मिक्षर लेंगे इसको और इससे हमें फटाफट करना है नहीं तो लम्स आ सकते हैं तो मैं थोड़ा-थोड़ा मिल्क एड़ करके और इसको चलाती जाओंगी और को खुब करते हैंत हैं तो तक हमें यह चला रहे हां तो जब तक हमारा यह बल्कुल स्मूथ नहीं हो जाओगा तब तक हमे इसे में चलाना है तो तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा स्मूत हो गया है पर अब इस बात का ध्यान देना है कि हमें continuous चलाते रहना है तो अब बाकी जो थोड़ा दूद बचा था वो मैंने अब देख सकते हैं वह भी मैंने अड़ कर दिया है तो अब यह हमारी सौंस जो है रेडी होगे अभी जो मैंने जो पास्ता पॉयल किया था उसका थोड़ा पानी था वह मैंने इसके अंदर एड़ किया तो क्योंकि उसका जो एक फ्लेवर है वह आए उसके लिए हमें यह आड कर लेंगे चीज ऑप्शनल है अगर आप डाले तो बच्चों को ज्यादा पसंद आएगा तो अगर नहीं हो तो भी चलेगा तो यहां पर मैंने चीज को डाल दिया है अब हमें चेक करना है कि हमारा सौंस रेडी हो गया है कि नहीं तो इस तरह से हमें एक देख लेना है फि कर दीघा को टूंधा यहां पे हमारी स्व कारेडी हो गई है थोका नहीं हम इस में और पका लेंगे उसके बाद हमने क्या करना है जो हमने बेट वेटी में सो को लिया था सौते करकि बहु एट करना है पहले थो यहां पर कर दे रही हूं तो इसको एड Cute मिकस कर लों गी तो है और फिर थे छोट रिखना लोगं हमें दो ङक्षी रहा है तो अब आदिक vict कर देंगे तो रहा है है अ में और मिक्स कर लेना है तो पर अलुछ में तो तो यह हूं घ्राबगों से लिए तो तो अब यहां पर हमारा पास्ता एकदम रेडी हो गया है मैं एक बाउल लेके उसमें सर्व कर रही हूं कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो सौंच से वो कितना अच्छा बना यहां पर और किनों से हम इसको थोड़ा सा रेकुरेशन कर दे रहे हैं थोड़ा उपर से चीज जाल दे रहे हैं तो फ्रेंट्स यह मेरा चीजी वाइट पास्ता कैसा लगा अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमें शेयर जरूर कीज़ेगा फ्रेंस फैंबली में और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजेगा मिलती हूं फिर में नेक्स रेसेपी के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए बाइफ्रेंट्स बाइबाइट टेक क्यर इस्टे होम स्टे सेफ और लाइक करना बिल्कूल ना भूला करें और एक वीडियो बनाने में हमें बहुत मेहनत करना पड़ता है तो एक छोटा सा लाइट प्यारा सा तो बनता है तो मिलती हूँ मैं फिर से